दोस्तों, इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं एक से ज़्यादा शेयर्स के बारे में। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। सबसे पहले बात करने वाले हैं अडानी पावर के बारे में। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में अडानी पावर के अंदर कोई बड़े मूवमेंट तो देखने को नहीं मिले, लेकिन फ्राइडे के दिन जो एसीएम लिस्ट का सर्कुलर निकल कर आया है उसमें अडानी पावर को काफ़ी अच्छी राहत देखने को मिल रही है। इस शेयर को एसएम लिस्ट की स्टेज फोर से बाहर निकाल के स्टेज थ्री के अंदर शिफ्ट कर दिया गया है, जिस कारण से कल से ये शेयर बी की जगह आपको इक्विटी में देखने को मिलेगा। तो यदि आपने अडानी पावर के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो कल के दिन इस शेयर्स के अंदर आपको पॉजिटिव मूवमेंट देखने को मिल सकते हैं। बात कर लेते हैं नेक्स्ट शेयर के बारे में जिसका नाम है Indian energy exchange limited. Last trading session में आईएक्स के अंदर हमें ढाई से पौने तीन प्रतिशत की तेजी देखने को मिल रही है। इस तेजी के पीछे की वजह है कि आईएक्स ने बायबैक को लेकर अनाउंसमेंट करी है। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में यानी कि फ्राइडे के दिन मार्केट क्लोज होने के बाद में आईएक्स के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग्स के आउटकम्स भी निकल कर आ चुके हैं, जहां पर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की तरफ से बायबैक को लेकर मंजूरी दे दी गई है। दो सौ रुपये पर शेयर की मैक्सिमम प्राइस बैंड यहाँ पर रखी गई है और ओपन मार्केट में हमें ये जो बायबैक है वो यहाँ पर देखने को मिलने वाला है। यानी कि यदि आपने आईएक्स के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है और अगर आप बायबैक के अंदर अप्लाई करना चाहते हैं तो जो भी फर्दर डिटेल्स रहेगी, जो भी बायबैक की डेट रहेगी, बायबैक का टाइम पीरियड रहेगा, वो आपको हमारे चैनल से अपडेट कर दिया जाएगा। ये बायबैक टोटल 98 करोड़ रुपीस का होने वाला है। बात कर लेते हैं नेक्स्ट शेयर के बारे में जिसका नाम है Adani enterprises limited. Recently Adani enterprises limited के अंदर हमें कोई बड़े मूवमेंट तो देखने को मिल नहीं मिले। तीन हज़ार नौ सौ रुपये की प्राइस पर इसकी क्लोजिंग हमें देखने को मिल रही है, लेकिन फ्राइडे के दिन मार्केट क्लोज होने के बाद में अडानी इंटरप्राइजेस लिमिटेड की तरफ से एक बड़ी अनाउंसमेंट निकल कर आती है कि कंपनी एफपीओ के थ्रू लगभग बीस हज़ार करोड़ रुपए की फंड रेजिंग करने का प्लान कर रही है, जो कि अभी तक का इंडिया का सबसे बड़ा एफपीओ होने वाला है। एफपीओ का मतलब कि कंपनी नए इक्विटी शेयर्स को इशू करेगी मार्केट में, जिससे कंपनी लगभग बीस हज़ार करोड़ रुपए की फंड रेजिंग करने का प्लान कर रही है। लास्ट एफपीओ सबसे बड़ा हमें यस बैंक का देखने को मिला था, जिसमें यस बैंक की तरफ से पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए की फंड रेजिंग करी गई थी। साथ ही साथ अडानी इंटरप्राइजेस की एक नई सब्सिडरी को भी यहाँ पर मंजूरी मिल चुकी है, तो उसके चलते भी ये शेयर्स कल के दिन काफ़ी ज़्यादा फोकस में रहने वाला है। बात कर लेते हैं नेक्स्ट शेयर्स के बारे में जिसका नाम है Paytm. जी हाँ दोस्तों, 197 कम्युनिकेशंस लिमिटेड की मैं बात कर रहा हूँ, जहां पर लास्ट ट्रेडिंग सेशन में हमें ऑलमोस्ट छः प्रतिशत की तेजी Paytm के अंदर देखने को मिल चुकी है। बात करें Paytm को लेकर क्या अपडेट निकल कर आ रही है, तो Paytm ने जो एग्रीगेटर लाइसेंस के लिए, पेमेंट एग्रीगेटर लाइसेंस के लिए अप्लाई किया था, उसे आरबीआई ने खारिज कर दिया है। और आरबीआई ने यहाँ पर क्लियरली कहा है कि यहाँ पर Paytm को वापस री अप्लाई करना पड़ेगा एग्रीगेटर लाइसेंस के लिए। तो एक नेगेटिव न्यूज़ यहाँ पर Paytm के शेयर होल्डर्स के लिए आते हुए देखने को मिल रही है, क्योंकि इस न्यूज़ के चलते हमें Paytm की शेयर प्राइस के अंदर कल के दिन गिरावट देखने को मिल सकती है। ओवरऑल अगर हम Paytm की फाइनेंशियल नंबर्स की भी बात करें तो कंपनी लॉस मेकिंग है, तो यहाँ पर आप अभी फ्रेश पोजीशंस को अवॉइड करते हुए चल सकते हैं।
बढ़ते हैं नेक्स्ट शेयर्स की तरफ जिसका नाम है Affle India limited. Last trading session में एफएल इंडिया लिमिटेड के अंदर हमें 0.6% की तेजी देखने को मिली है। बात करें एफएल इंडिया लिमिटेड को लेकर क्या बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है, तो आप देख सकते हैं डाटा प्रोटेक्शन बिल को लेकर government can't violate privacy of citizens, personal data access only in exceptional situations. तो यहाँ पर चंद्रशेखर जो कि यहाँ पर मिनिस्टर है उनकी तरफ से बड़ा स्टेटमेंट निकल कर आ रहा है कि डाटा प्रोटेक्शन बिल के अंदर गवर्नमेंट किसी प्रकार की जो प्राइवेसी पॉलिसी है सिटीजन की उसे वायलेट नहीं करेगी। और आपको पता होगा कि एफएल इंडिया लिमिटेड के साथ में सबसे बड़ा इशू अभी यही हमें देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर एफएल इंडिया लिमिटेड के लिए भी ये एक नेगेटिव न्यूज़ है, जिसके चलते यहाँ पर शॉर्ट टर्म में हमें एफएल इंडिया लिमिटेड के अंदर भी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। बात कर लेते हैं नेक्स्ट शेयर के बारे में जिसका नाम है KPI green energy limited. पिछले KPI green energy limited के अंदर पिछले ट्रेडिंग सेशंस में हमें काफ़ी अच्छी तेज़ी देखने को मिल चुकी है। कल से जो नया ट्रेडिंग वीक स्टार्ट होने जा रहा है ये KPI green energy limited के शेयर होल्डर्स के लिए काफ़ी खास होने वाला है, क्योंकि 30 नवंबर के दिन हमें कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग्स देखने को मिलने वाली है, जिसमें कंपनी बोनस शेयर्स को लेकर यहाँ पर कंसीडर कर सकती है। तो यदि आपने भी KPI green energy limited के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो 30 नवंबर के दिन आप इस शेयर्स के ऊपर नज़र बनाए रख सकते हैं। बात कर लेते हैं नेक्स्ट शेयर के बारे में जिसका नाम है Tata consumer products limited. Tata consumer products limited को लेकर भी एक बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। कंपनी बिस्लरी को बाय करने का यहां पर प्लान कर चुकी है 7000 करोड़ रुपए में। यहां पर बिस्लरी को एक्वायर किया जा रहा है, जिससे टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट्स लिमिटेड का शेयर्स तो मंडे के दिन फोकस में रहने वाला ही है, लेकिन साथ ही साथ ओरिएंट बेवरेजेस लिमिटेड का शेयर्स भी काफी ज्यादा फोकस में रहने वाला है। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में 10% की तेजी हमें शेयर्स के अंदर भी देखने को मिल चुकी है और उसके पीछे का रीजन जानने की कोशिश करें तो बिस्लरी का भी जितना भी काम है इंडिया के अंदर ओरिएंट बेवरेजेस लिमिटेड ही संभाल रही है। तो यदि आपने इन दोनों शेयर्स के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो कल के दिन आप इन शेयर्स के ऊपर भी नजर बनाए रख सकते हैं। बात कर लेते हैं नेक्स्ट शेयर के बारे में जिसका नाम है SUZLON energy limited. Last trading session में SUZLON एनर्जी लिमिटेड के अंदर भी हमें साढ़े सात प्रतिशत की तेजी देखने को मिल चुकी है और साथ ही साथ शेयर्स ने अगेन अपने आठ रुपये पचास रुपये के लेवल को अचीव कर लिया है। तो यहाँ पर भी आप नौ रुपये तक के टारगेट को लेकर चल सकते हैं। नेक्स्ट शेयर्स के बारे में बात कर लेते हैं जिसका नाम है UTI asset management company limited. बात करें UTI asset management company limited को लेकर क्या बड़ी अपडेट देखने को मिल रही है, तो Punjab national bank gets government approval to dilute stake in UTI mutual fund. तो काफी बड़ी अपडेट हमें पंजाब नेशनल बैंक को लेकर आते हुए देखने को मिल रही है। साथ ही साथ हैप्पीएस्ट माइंड की बात करें तो लास्ट ट्रेडिंग सेशन में हैप्पीएस्ट माइंड के अंदर भी हमें एक से सवा परसेंट की तेजी देखने को मिल रही है। हैप्पीएस्ट माइंड को लेकर भी एक बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है कि एक न्यू डेवलपमेंट सेंटर भुवनेश्वर के अंदर कंपनी ने स्टार्ट किया है, जिसका बेनिफिट कल के दिन कंपनी की शेयर प्राइस के ऊपर आपको देखने को मिल सकता है।